हेलो दोस्तों, जुलाई 24 को टाटा स्टील के क्वार्टर वन के मतलब अप्रैल से जून जो तिमाही है, उनके नतीजे आने वाले हैं। नतीजों से पहले बिज़नेस प्रीव्यू हम डिटेल में यहाँ पर करने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए, जो सबसे पहला कॉन्सेप्ट जो हम समझेंगे वो है एबिटा पर टन। मतलब एक टन अगर वो स्टील बेच रहे हैं तो वो कितनी कमाई कर रहे हैं इंटरेस्ट, टैक्स, डेप्रिसिएशन, एमोटाइजेशन से पहले, ऐसा आप मान सकते हैं। तो आप देखिए, जब स्टील की सुपर साइकिल थी, जो हमने खासकर देखा था 2021-22 के समय में, बहुत अच्छा यहाँ पर एबिटा पर टन उनको था और इसका ट्रांसलेशन प्रॉफिट में भी हुआ। इनफैक्ट आप फाइनेंशियल ईयर 22 का भी अगर आप प्रॉफिट देखेंगे, ये लगभग चालीस हजार करोड़ के आसपास था। मतलब जो टाटा ग्रुप का जो सबसे बड़ा जो प्रॉफिट लाती है कंपनी टीसीएस, उनके प्रॉफिट से भी ज्यादा प्रॉफिट टाटा स्टील ने किया था उस साल में। लेकिन फाइनेंशियल ईयर 23 जो हो गया, आप देख सकते हैं फिर से यहाँ पर एबिटा पर टन थोड़ा सा कम हो गया है। आप एवरेज देखेंगे, हिस्टोरिकल एवरेज उसके आसपास ही है या उससे ज्यादा ही है, लेकिन 2022 की तुलना में कम हुआ और जो मार्जिन है वो भी देखिए 26% से 13% हो गए। तो एबिटा पर टन देखना है। अब इसको और थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि मैं क्या ये एबिटा से क्या मैं मीनिंग करना चाहता हूँ। देखिए, ये है दो साल के जो रिजल्ट्स है फाइनेंशियल ईयर 22 और 23, इसका कंपैरिजन। ध्यान से सुनिएगा, ये नंबर जो है ये अप्रैल 2022 से पिछले साल, इस साल मार्च 2023 के हैं, ये लेटेस्ट नंबर है और ये उससे पहले वाले जो साल का ये नंबर है। ठीक है, आप यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज देखिए, कंपनी की हम कमाई देखेंगे दोनों ही साल में लगभग बराबर है, 2.43 लाख करोड़ के आसपास में है। लेकिन जब एबिटा की बात आती है, अर्निंग्स की बात आती है, तो आप देखिए ये 63,000 से यहाँ पर इस साल आधा हो गया है, बत्तीस हजार छह सौ अंठानवे करोड़ के आसपास हो गया, मतलब कम हुआ है ये एबिटा की जब हम बात कर रहे हैं। तो इसका क्या कारण हो सकता है? तो यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज है, वो है रॉ मटेरियल। अब चीजों को हम समझते हैं कॉन्सेप्ट वाइज। सामान उन्होंने बेचा, बेचा तो देखा कि हमने कि बराबर उन्होंने सामान बेचा है, लेकिन सामान बनाने के लिए उनके खर्चे लगे हैं, एक्सपेंसेस लगे हैं, तो वो खर्चों में एक इंपॉर्टेंट खर्चा होता है जो होता है रॉ मटेरियल का खर्चा। ओके, ये फाइनेंशियल ईयर 22 जब बहुत रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ था तब 91,077 करोड़ था, और इस बार आप देखिए 1.16 लाख करोड़ यहाँ पर हुआ। मतलब खर्चा एक्चुअली में उनका बढ़ा है कि स्टील बन रहा है और स्टील बनाने के लिए उनका यहाँ खर्चा यहाँ पर बढ़ा है। और उसका क्या कारण था? वो था कोयले के प्राइस बढ़ना। ये इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल होता है जब भी स्टील बनाया जाता है कोयला, और कोयले के प्राइस बढ़े और उसकी वजह से रॉ मटेरियल के प्राइस बढ़ा और टाटा स्टील के खर्चे यहाँ पर बढ़े। जब मैं खर्चों की बात करता हूँ यहां पर क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर एक पॉजिटिव चीज हमको देखने को मिली, या आप कह सकते हैं टर्न अराउंड देखने को मिला, क्योंकि क्वार्टर थ्री में आप देखेंगे एबिटा 2727 करोड़ के आसपास था, जो कि क्वार्टर फोर में बहुत ज्यादा बढ़ गया 7225 करोड़ के आसपास। और इसका कारण क्या था? बहुत बड़ा इसका जो रीजन था, कोयले का जो प्राइस था वो डिक्लाइन होना शुरू हुआ। मतलब पिछले साल जब 2022 चल रहा था, शुरुआत में तकलीफ थी, क्योंकि जब लड़ाई हुई थी और उसके बाद से जब रॉ मटेरियल के प्राइसेस बढ़े थे, कोयले के भी प्राइसेस उस समय बढ़े थे, लेकिन जैसे जैसे साल आगे बढ़ा, दिसंबर, जनवरी, जनवरी मतलब 2023 की बात कर रहा हूं, वैसे वैसे यहां पर कोयले के प्राइस कम हुए और एबिटा बढ़ने लगा, जो कि अब एक्सपेक्टेड है अभी क्वार्टर वन के रिजल्ट में कि एबिटा यहां पर पिछले साल जैसा बहुत ही तकलीफ वाला था वैसा हमको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन देखिए रिजल्ट आएगा तो हमको और डेटा पता चलेगा। अब जब हम स्टील सेक्टर की बात करते हैं तो चाइना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, और चाइना के टाइम में हम देख रहे हैं चाइना में कुछ महीनों पहले ही रीओपनिंग शुरू हुई है, लेकिन रीओपनिंग के बाद जो चाइना इंफ्रास्ट्रक्चर में जो ग्रोथ के जो नंबर्स थे, स्ट्रांग ग्रोथ, वो अभी भी बहुत नहीं देखने को मिल रहा है। यहां तक कि उनके एक्सपोर्ट भी डाउन है। तो चाइना ओपन होकर भी बहुत ज्यादा अभी स्टील का या इंफ्रा का यूज नहीं कर रहा है, एक मैसेज ये जा रहा है। और दूसरी चीज है वो बहुत निर्यात भी करता है। अब चीजें जब वो एक्सपोर्ट करता है उसकी भी डिमांड कम है। इसका मतलब क्या है, यूरोप है या फिर यूएस में या दूसरी ज्योग्राफी में जब वो अपना स्टील भेज रहे हैं उनकी भी यहां पर डिमांड कम है। तो ग्लोबल लेवल में प्रॉब्लम अभी चल रही है डिमांड को लेकर, और चाइना में भी ग्रोथ को अभी भी इश्यूज यहां पर चल रहे हैं। अब ये मैक्रो मैंने बताया, अब टाटा स्टील से रिलेटेड स्पेसिफिक बताता हूं। पहली चीज है, भारत का उनका बिजनेस बहुत ही मजबूत चल रहा है, उसमें कोई दो राय नहीं है। भारत का बिजनेस एक बड़ा बिजनेस है, वहां उनका अच्छा चल रहा है, लेकिन यूरोप का बिजनेस यहां पर तकलीफ में है। और ये तकलीफ को आप यहां पर देखिए, ये एबिटा, एबिटा पर टन मैं आपको अभी बता रहा था, आप देखिए वो इनफैक्ट लॉस कर रहे हैं एबिटा पर टन। अगर आप क्वार्टर फोर के रिजल्ट देखेंगे, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देखेंगे, टाटा स्टील का बिजनेस यूरोप में बहुत अच्छा नहीं चल रहा है। रेवेन्यू बढ़िया चल रहा है, लेकिन यूरोप के बिजनेस में अभी भी बड़े चैलेंजेस हमको देखने को मिल रहे हैं। अब यूरोप के बिजनेस में एक इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है यूके का बिजनेस, जो कि कहा जाता है थोड़ा सा तकलीफ में है, और उसको लेकर क्लैरिटी क्वार्टर वन में एक्सपेक्टेड रहेगी। ये क्या क्लैरिटी हो सकती है? वहां पर उनका एक बड़ा स्टील प्लांट है, वो प्लांट की जो लाइफ है वो खत्म हो रही है। वो एसेट या तो अब बंद होगा या फिर फिर से उसको चालू करना होगा, लेकिन उसके बहुत ज्यादा कॉस्ट भी है, और चूंकि यूरोप में बहुत ज्यादा जो क्लाइमेट चेंज और रिलेटेड जो रूल्स हैं बहुत ही बहुत ही मजबूत वहां पर रूल्स हैं, तो बहुत बड़ा वहां खर्चा लगेगा। तो Tata steel ने कहा है कुछ फाइनेंशियल जो कुछ सपोर्ट या गवर्नमेंट की तरफ से हमको हेल्प मिले तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। अभी भी गवर्नमेंट ने थोड़ा बहुत सपोर्ट की बात कही है, लेकिन वो बहुत कम सपोर्ट अभी दिख रहा है। तो ये अभी एक तरीके से आप मान सकते हैं ओवरहैंग जैसा है, थोड़ी अनसर्टनटी है कि यहां पर क्या होगा, या तो बंद हो जाएगा या फिर चलेगा। तो ये जब रिजल्ट्स आएंगे तो हमको पता चलेगा, क्योंकि देखिए Tata Steel को जब हम एनालिसिस कर रहे हैं, भारत का बिजनेस तो अभी ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन जो यूरोप का बिजनेस है और खासकर यूके का बिजनेस है, यहां पर हमको देखना पड़ेगा कि किस हिसाब से ग्रोथ के नंबर्स आ रहे हैं। तो क्वार्टर वन रिजल्ट बहुत सामने है, सब्सक्राइब करके रखिएगा अर्ली फाइनेंशियल AZadi, details आएंगी आपके साथ शेयर करेंगे। छोटा सा वीडियो था दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिली होगी, कुछ नया सीख के आप जरूर गए होंगे। धन्यवाद आपके कीमती समय के लिए। Thank you.